भारत विविदता का दर्पर एकता की मोरत और लोक तंत्र की जननी यहां गणतांत्रिक विवस्थाओं के उदाहरन है वेदों में वैशाली की गण परिशत के उत्कोचों में आचारे चानक्य के अर्थ शास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णित चोल सामराज्जी की पंचायत विवस्था में उनकी गणम और वार्यम विवस्था में, भगवान बस्विश्वर की अनुभव मन्टपम की धारणा में। गण, सभा, गणपती, समिती, लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं। स्वरूब बदलता रहा, संसकार नहीं। बदलते समय के साथ, भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतत। जिसका साक्षी बना हमारा संसत्भवन। करीब एक शताब्दी पहले, 1927 में, आप निवेशिक हितों के लिए ये काउंसल हाउस बना। देश आजाद हुआ। ये भारत की संसत्भवन। यहीं पर हमारा संविधान रचा गया। आज यहीं से लोकसभा के 545 और राज्यसभा के 245 सदस से भारत के नागरिकों का प्रतनिधित्व करते हैं। विचार विमर्ष की तंदरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसन। इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का साक्षी संसत्भवन। समय के साथ यहां पर्याप्त जगह और सुविधाओं का अभाव होने लगा था। आधुनिक तक्नीक का क्रियानवयन चुनोती पूर्ण हो रहा था। ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भवन की आवशक्ता को महसूस किया। पर इसे साकार करने का साहस किया गया माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में और 10 दिसंबर 2020 को संसत के नव निर्मित भवन की आधारशिला रखी गई। थाई वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में पहले इस भवन का लगभग 60,000 श्रमवीरों द्वारा 23,000,000 मानव दिवस से भी अधिक स्रिजित रोजगार से निर्मार कार्य पूरा किया गया जो अपने आप में कीर्तिमान है। भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसद भवन के निर्मार का शुवारम हमारी लोकतांत्रिक परमपराओं के सबसे एहम पड़ाओं में से एक है। नए भारत के हर नागरिक की आकांगशाओं और उज्जवल भविश्य को समर्पित संसद के नए भवन का निर्मार मौझूदा संसद भवन के प्रांगण में ही किया गया है। आने वाले समय में संसद के नए और मौझूदा भवन एक दूसरे के पूरक होंगे। इस भवन में प्रवेश के छह द्वार हैं जो भारतिय सभ्यता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता व्यक्त करते हैं। मकर और हंस यानी जल को नमन। शारदुल और गर्व यानी नभ को नमसकार। अश्व और गज यानी थल को प्रणाव। संसत के नए भवन का नया विराथ लोकसभा कक्ष। जो राष्ट्रिय पक्षी मोर से प्रेरित है। इसका आकार मौजूदा लोकसभा से लगभग दो गुना बड़ा है। नया राज्यसभा कक्ष। राष्ट्रिय पुष्प। कमल से प्रेरित है। जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देड़ गुना बड़ा है। ये भवन देश की जनता को समर्बित है। इसलिए लोकसभा और राज्यसभा में जनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक बीरगा का निर्मान किया गया है। अत्याधनिक डिजिटल उक्तर्व दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते हैं। यहां सदन की कारिवाही को विभिन भाशाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है। सदस्यों के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है। वोटिंग के परिणाम और सदन की कारिवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया डिस्प्लेइ। आटोमाटिक क्यामरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है। यह नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है। इस भवन के एक भाग में लोकसभा है, दूसरे में राज्यसभा। और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिय को। जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है संविधान कक्ष। जहां वे भारत में लोकतंत्र के अतीत से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते हैं। यहीं भारत के सम्विधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है। इसी सेंट्रल फॉयर में ऊपर की त्रिकोनिय छट से सूरी की किर्णे ब्रहमान्द का भ्रमन करते हुए पेंडिलम क्लॉक पर गिरती है। यह किर्णे बर्गत के पेड को नहलाती है। और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष। पुस्तकाले भोजन कक्ष में फैल जाती है। आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भागने अपनी भागीदारी निभाई है। कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकड़ी सजी है। उनी से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है। कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्क। कहीं उत्तरप्रदेश की कालीन बिची है। कहीं त्रिकुरा की बैंबू वुड फ्लोरिंड। वहीं सफेद मार्बल गुजरात से आया है। एक भारत, श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित। सभी वर्गों, प्रांतों ने बिलकर बनाया है ये भवन। ये भवन एको फ्रेंडली होने के साथ साथ हुकम प्रोधक भी है। सत्रा सौ से अधिक दरवाजे खिरकियां है। साथे तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कोरिडोर्स है। ये भवन विकास और विरासत का अध्भुत संगम है। एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्माट फीचर्ज और स्माट एक्सेस की विवस्था है। वही भारत की प्राची कलाओं का अध्भुत एक ही करण भी है। तो नया भवन आत्म निर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा। पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ। तो नय भवन में 21 सदी के भारत की आकांचाय पूरी की जाएगी। नय भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता। विकसित भारत के संकल्प को गती देता। ये है हम भारतियों का संसत भवन। आज का ये दिन महत्वपूर्ण है। माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी ने एक नया इतिहास रचा है। पूर्व की कई सरकारों ने नय संसत भवन की आवशक्ता पर चर्चा की थी। माननिये प्रधान मंत्री ने इस पर विचार किया। और नए भारत के निर्मान की अपनी दूर तर्शिता के साथ उन्होंने नए संसद भवन का निर्मान कराया, जो हमारी विरासत और परमपराओं को आधुनिकता से जोड़ती है। साथ्यों नए संसत्भवन का निर्मान लूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का उदाहरन है ये नए सनरचना लगभग 69,000 श्रम वीरों के योगदान से बनाई गई है माननिये प्रधान मंत्री ने राश्ट्र की ओर से उनका आभार प्रकट किया है 75 वर्ष पहले की सुतंत्रता की भावना को पुनर जीवित करते हुए माननिये प्रधान मंत्री ने आज तमिल नाड के आधी नमों से सेंगोल को स्विकार किया है सेंगोल राश्ट्र के लिए नियाए पूर्ण और निश्पक्ष शासम का स्मरण कराता है सेंगोल तमिल शब्द से मैई से लिया गया है जिसका अर्थ है नीती परायनता इसके शीर्ष पर न्याय के प्रतीत पवित्र नंदी अपनी अचल द्रिष्टी में विराजित है ये वही सिंगोल है जिसे श्री जवाहरलाल नहरू ने 14 अगस्त 1947 की रात को थिरुवा वड़तुरई आदिनम से एक अनुष्ठान के माध्यम से सुईकार किया था जिसका आयोजन भारतीय सभ्वेता के अनुसार किया गया था उसके बाद इस पवित्र सिंगोल को यथोचित सम्मान और स्थान न मिल सका जो मिलना चाहिए था कहानी मुर्ती है तमिलनाड के काची पुरम की ओर जहां पूजनिये काची मठ का आसन है 15 अगस 1978 मठ के 68 प्रमुख परमपावन श्रीचंद्र शेकरेंद्र सरस्वती स्वामिगर्ड जो महापेरियवा अर्थात प्रभुद्ध जैष्ट के रूप में जाने जाते हैं वे सेंगोल व्रितांत को स्मरन करते हुए अपने अनुयाई डॉक्टर आर्शुब्रमनियम से इसका वरनन करते हैं जिसे उन्होंने अपनी किताब में स्थान दिया है महापेरियवा ने बताया कि स्वतंत्रता दिवस के अफसर पर सेंगोल में एक महत्वपून भूमिका निभाई थी हमारे तिहास की किताबों में यह तथ्य अवश्य होना चाहिए था लेकिन गत कई वर्षों में कहीं भी इसका उलेख नहीं किया गया है एक बार इस अध्भुत्सन स्मरन के सार्वजनिक होने पर थमिल मीडिया व प्रकाशनों ने इसे अपने संपादनों और वेबसाइटों में वरियता दी माननिये प्रधान मंत्री एक परंपरा गत प्रतीक की खोज में थे तक पस्चात सेंगोल ने उनका ध्यान आकर्शन किया उन्होंने इसकी जाँच करवाई जिसका प्रमान मीडिया विशलेशनों और पुस्तकों में मिला आखिरकार सेंगोल की खोज पूरी हुई यह एतिहासिक सेंगोल इलाहबाद संगराले में मिला यह चोला सामराज्जे से चली आ रही हमारी भारतिय सभ्यतागत प्रथा है चोला सदियों तक हमारे उप महादेट के अग्रणी सामराज्जों में से एक थे सबसे महत्यूपून बात यह है कि सेंगोल के प्राप्त करता के पास न्यायपूर्ण और निश्पक्ष रूप से शासन करने का आदेश होता है जिसे तमिल में आने कहा जाता है इस विचार से माननिय प्रधान मंत्री प्रभावित हुए उनके अनुसार जनता के लिए चुने गए लोगों को इस आदेश को कभी नहीं भूलना चाहिए उन्होंने यह निश्चे किया कि इस अभीतिये प्रतीक को अमरित काल के प्रतिविंब के रूप में अपनाया जाना चाहिए ताकि राश्च्र अनंत संभावनाओं से परिपूर्ण रहे सेंगोल को आज सुभा संसद में उसके सुयोग्य स्थान पर स्थापित किया गया यह सभी के लिए भारत सरकार के न्यायपूर्ण और निश्पक्ष शासन के अटूट संकल्प का स्मरन कराता है इस दिर्टा के साथ भारत विश्व गुरू के रूप में अपना यतोचित स्थान ग्रहन करने की ओर बढ़ रहा है